Hello guys, welcome to my YouTube channel PC studying physics. तो आज का हमारा टॉपिक है समुद्रों से ऊर्जा, जिसका नंबर फर्स्ट है फर्स्ट है ज्वारीय ऊर्जा, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं टाइडल एनर्जी। ज्वार भाटे में जल के स्तर के चढ़ने और गिरने से ज्वारीय ऊर्जा प्राप्त होती है। ज्वारीय ऊर्जा का दोहन सागर के किसी संकीर्ण क्षेत्र पर बाँध का निर्माण करके किया जाता है। हानि क्या है इसे? बाँध निर्मित किए जा सकने वाले स्थान सीमित हैं। अर्थात समुद्र में जल के स्तर को बढ़ना और घटना, अर्थात समुद्र में चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के कारण दो बार ज्वार भाटा आता है, तो जल के स्तर का बढ़ना तो कहलाता है ज्वार, और गिरने को हम बोलते हैं भाटा। अब नेक्स्ट हेडिंग है हमारा तरंग ऊर्जा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं वेव एनर्जी। तो वेव एनर्जी क्या है इसे भी समझते हैं। समुद्र तल के निकट विशाल तरंगों की गतिज ऊर्जा का प्रयोग कर विद्युत उत्पन्न की जाती है। तरंग ऊर्जा से टरबाइनों को घुमाकर विद्युत उत्पन्न करने के लिए उपयोग होता है। नेक्स्ट हेडिंग है थर्ड, महासागरीय तापीय ऊर्जा, ओशन थर्मल एनर्जी। ताप में अंतर का उपयोग जैसे पृष्ठ जल तथा गहराई जल में ताप अंतर। सागरीय तापीय ऊर्जा रूपांतरण विद्युत संयंत्र ओ टी ई सी में ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। पृष्ठ के तप्त जल का उपयोग अमोनिया को उबालने में किया जाता है। द्रवों की बाष्प जनित्र के टरबाइन को घुमाकर विद्युत उत्पन्न करती है। तो इसमें ओ टी ई सी का फुल फॉर्म होगा ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्ट। अब नेक्स्ट हेडिंग है भूतापीय ऊर्जा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं जियोथर्मल एनर्जी। नंबर एक, भू का अर्थ है धरती, भू माने धरती या पृथ्वी, तथा तापीय का अर्थ है ऊष्मा, अर्थात भूतापीय का मतलब हो गया धरती की ऊष्मा या पृथ्वी की ऊष्मा। नंबर सेकंड है पृथ्वी के तप्त स्थानों पर भूगर्भ में उपस्थित ऊष्मीय ऊर्जा को भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। अर्थात भूमि में जो ऊर्जा हमारी उपस्थित है उसी को बोलते हैं भूतापीय ऊर्जा। नंबर थर्ड, जब भूमिगत जल तप्त स्थलों के संपर्क में आता है तो भाप उत्पन्न होती है। जब यह भाप चट्टानों के बीच में फंस जाती है तो इसका दाब बढ़ जाता है। उच्च दाब पर यह भाप पाइपों द्वारा निकाली जाती है जो टरबाइनों को घुमाती है तथा विद्युत उत्पन्न की जाती है।
अब नेक्स्ट हेडिंग है लाभ। नंबर एक, इसके द्वारा विद्युत उत्पादन की लागत अधिक नहीं है। नंबर सेकंड, प्रदूषण नहीं होता इससे, तो हानि भी समझ लेते हैं। भूतापीय ऊर्जा सीमित स्थानों पर ही उपलब्ध है। नंबर सेकंड, तप्त स्थलों की गहराई में पाइप पहुंचता, पहुंचना, पहुंचाना मुश्किल एवं महंगा होता है। नोट समझ लेते हैं, न्यूजीलैंड तथा संयुक्त राज्य अमेरिका में भूतापीय ऊर्जा पर आधारित कई विद्युत शक्ति संयंत्र कार्य कर रहे हैं। अब न्यू हेडिंग है नाभिकीय ऊर्जा, जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम न्यूक्लियर एनर्जी। नाभिकीय अभिक्रिया के दौरान मुक्त होने वाली ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। यह दो प्रकार की अभिक्रियाओं द्वारा प्राप्त की जा सकती है। नंबर एक नाभिकीय विखंडन, नंबर सेकंड नाभिकीय संलयन। नंबर वन है नाभिकीय विखंडन, न्यूक्लियर फिशन। किसी भारी नाभिक का दो या दो से अधिक भागों में टूटने की क्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। नोट समझ लेते हैं। नंबर एक, इस प्रक्रिया में विशाल मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है। नंबर सेकंड, यूरेनियम 235 का प्रयोग छड़ों के रूप में नाभिकीय संयंत्रों में ईंधन की तरह होता है। अब पढ़ते हैं नाभिकीय विद्युत संयंत्र, न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ कहाँ पर है। नंबर एक तारापुर, यह महाराष्ट्र में है। नंबर सेकंड राणा प्रताप सागर, यह राजस्थान में है। नंबर थर्ड कलपक्कम तमिलनाडु में है। नंबर फोर्थ नरोरा उत्तर प्रदेश में है। नंबर फिफ्थ काकरापार गुजरात में है। नंबर सिक्स कैगा कर्नाटक में है। न्यू हेडिंग है हमारा नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन। दो या दो से अधिक हल्के नाभिकों को संयुक्त करके एक भारी नाभिक बनाने की क्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। जैसे one H two plus one H two equal हो जाएगा two H E three plus zero N one plus ऊष्मा। तो यह इसका एग्जाम्पल है। नोट समझ लेते हैं। नंबर वन, नाभिकीय संलयन हेतु अत्यधिक ताप व दाब की आवश्यकता होती है। नंबर सेकंड, ताप सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संलयन है। नंबर थर्ड, हाइड्रोजन बम भी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर आधारित होता है। अब इससे लाभ और हानि समझ लेते हैं। तो नंबर एक, लाभ में समझते हैं, नाभिकीय ईंधन की अल्प मात्रा के विखंडन से ऊर्जा की अत्यधिक मात्रा मुक्त होती है। नंबर सेकंड, CO2 जैसी ग्रीन हाउस गैसें उत्पन्न नहीं होती। हानि क्या है इससे? नंबर वन, नाभिकीय विद्युत शक्ति संयंत्रों के प्रतिष्ठापन की अत्यधिक लागत है। नंबर सेकंड, नाभिकीय विकिरण के रिसाव का डर बना रहता है। नंबर थर्ड, यूरेनियम की सीमित उपलब्धता।
न्यू हेडिंग है ऊर्जा के स्रोत, सोर्सेज ऑफ एनर्जी। वे साधन जिनसे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है ऊर्जा के स्रोत कहलाते हैं। नंबर वन, अनवीकरणीय स्रोत, नॉन रिन्यूएबल सोर्स। वे ऊर्जा, वे स्रोत जो किसी ना किसी दिन समाप्त हो जाएंगे वो हमारे अनवीकरणीय स्रोत कहलाते हैं, जैसे जीवाश्म ईंधन, कोयला, पेट्रोल, डीजल इत्यादि। ये सभी हमारे अनवीकरणीय स्रोत हैं। जबकि नवीकरणीय स्रोत देखते हैं, नंबर सेकंड है रिन्यूएबल सोर्स, ऊर्जा के वे स्रोत जिनका पुनर्जनन हो सकता है, ये लंबे समय तक समाप्त नहीं होते। उदाहरण पवन ऊर्जा, जल ऊर्जा इत्यादि। तो इस तरीके से हमारा थ्योरी पोर्शन समाप्त हुआ। तो हमारे वीडियो आपको कैसे लगे इसे कमेंट बॉक्स में आप अवश्य लिखिएगा। तब तक के लिए take care and bye bye.